हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है अथेनियम अकेडमी की डिजिटल क्लासेस में। और हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं अपना विज्ञान विषय, विज्ञान में रसायन विज्ञान। और जहाँ तक, जहाँ से हम लोगों ने छोड़ा था उसी के आगे कंटिन्यू हम समझ सकते हैं। और जो लोग आज फर्स्ट डे से इस चैनल को सब्सक्राइब करके पढ़ रहे हैं वो लोग है ना पीछे के वीडियो देख लें, इससे उन्हें समझ में आएगा कि आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। इसके बाद में <clears throat> जैसे कुछ लोग हमसे पूछते हैं कि सर लाइव कब पढ़ाते हो, तो लाइव पढ़ाने के लिए हम लोगों के लगभग वन थाउजेंड सब्सक्राइब होने चाहिए, तो फिर मैं बाय मोबाइल लाइव पढ़ा सकता हूँ। तो आप लोग कोशिश करें कि अपने दोस्तों सभी से मिलकर इस चैनल में वन थाउजेंड सब्सक्राइब करवाएँ, तो फिर हम लाइव क्लासेस भी पढ़ने लगेंगे और सभी विषयों की, जैसे कि मैथ्स है, रीजनिंग है जो नॉर्मल एग्ज़ामों में आता है, अपने M P TET, C TET वगैरह इन सभी एग्ज़ाम्स में जो आता है उसके लिए भी हम लाइव क्लासेस वगैरह पढ़ने लगेंगे। सभी विषयों की, पर्यावरण है, बाल विकास है, science है, ठीक है, एन जी के के एंड अदर सब्जेक्ट्स हैं, इन सभी को पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज हम लोग क्लास स्टार्ट करने वाले हैं अपने विज्ञान की, <clears throat> रसायन विज्ञान जो हमारा विषय है, ठीक है। इस रसायन विज्ञान विषय में हमारा टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं। इससे पहले हमने जो जस्ट पढ़ा था उसका एक डायग्राम बना के मैं समझा दे रहा हूँ कि हम लोगों ने सबसे पहले पढ़ा अपना पदार्थ, और जहाँ हमने आपको बताया था कि पदार्थ किन से मिलकर, पदार्थ की सबसे सूक्ष्मतम या छोटी इकाई क्या होती है, एटम, एटम यानी कि परमाणु, ठीक है, यही बताया था मैंने आप लोगों को, ठीक। इसके बाद में परमाणु से मिलकर, यानी परमाणु अगर ग्रुप बनाते हैं, ग्रुप यानी कि समूह, परमाणु जब ग्रुप बनाते हैं तो <clears throat> ग्रुप में अगर वो अणु यानी सॉरी परमाणु क्रिया करते हैं, यानी कि हम ये कह सकते हैं क्रिया करते हैं आपस में, यानी कि रिएक्शंस करते हैं, यानी विथ रिएक्शन हम बात करें इनकी, रिएक्शन करते हैं। और एक जो बिना क्रिया के, यानी कि ग्रुप में रहते तो हैं लेकिन आपस में क्रिया नहीं करते, यानी विदाउट रिएक्शन ये क्या बनाते हैं, तो भाई विदाउट रिएक्शन ये जो रूप बनाते हैं उसे हम element यानी कि तत्व कहते हैं, ठीक है, ये पिछले लेक्चर में हमने समझा था। और क्रिया करते हैं तो ये क्या बनाते हैं, अणु बनाते हैं, एटम बनाते हैं अगर क्रिया करते हैं। और फिर उसके बाद में हमने ये समझा था कि अगर ये दोनों अगर आपस में क्रिया करें, यानी कि तत्व और अणु ये दोनों आपस में क्रिया करते हैं, अगर ये <clears throat> क्रिया नहीं करते, मतलब ये अगर ग्रुप बनाते हैं, समूह बनाते हैं, ग्रुप बनाते हैं और क्रिया नहीं करते आपस में, तो ये, ये किसका निर्माण करते हैं, मिश्रण का, यानी mixture का, ठीक है। और अगर ये समूह बनाते हैं और क्रिया कर लेते हैं तो ये क्या बनाते हैं, ये बनाते हैं compound यानी कि यौगिक, ठीक है। यहाँ तक हम लोग पिछली क्लास में समझ चुके थे, ठीक है। दूसरा <coughs> हम ये कह सकते हैं कि पहचान कैसे हो कि element और एटम्स में यानी कि तत्व और अणुओं ने आपस में क्रिया है की है कि नहीं है। तो सामान्यतः अगर हम बात करें कि जो जो भी एग्जाम्पल आप लोग देखते हो रसायन विज्ञान में, उनमें अगर अणुओं की संख्या लिखी हो, यानी कि फॉर्मेशन से एक एक रूप बना हुआ हो, जैसे हम बोलते हैं ना रासायनिक अभिक्रिया, उनका अगर एक रूप बना हो, जैसे एग्जाम्पल में जैसे मैंने बोल दिया H two S O four, ठीक है, तो यहाँ पर हाइड्रोजन संख्या में है, सल्फर संख्या के साथ में है, ऑक्सीजन संख्या के साथ में है, तो संख्याओं के साथ में कभी भी मिश्रण को प्रदर्शित नहीं किया जा सकता। यानी संख्याओं के साथ में अगर हमें कभी भी कोई भी चीज़ प्रदर्शित होगी तो वो क्या होगा, यौगिक होगा, कभी भी क्या नहीं होगा, मिश्रण नहीं होगा। यानी हम इसे कह सकते हैं कि मिश्रण को हम फॉर्मूले में नहीं लिख सकते, फॉर्मूले में इसको डिस्क्राइब नहीं कर सकते, यौगिक को फॉर्मूले में ही डिस्क्राइब किया जा सकता है। यहाँ हम ये कह सकते हैं मिश्रण का एक अनुपात हो सकता है, परसेंटाइल हो सकता है। जैसे एग्जाम्पल में अपन देख लें, एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे एग्जाम्पल में ले लिया हमने तावा ले लिया, ठीक है ना, तो तावा और जस्ता मिला दिया और इनसे मिलकर क्या बन गया, हमारी मिश्र धातु में पीतल बन गया। तो इनका परसेंटाइल रेशियो फिक्स होता है साठ प्रतिशत प्लस चालीस प्रतिशत, यानी कि रेशियो जो है परसेंट में और फिक्स है। अगर इसे हम कम ज़्यादा करते हैं तो कई और दूसरी धातु बन सकती है। यानी हम ये कह सकते हैं कि यहाँ परसेंटाइल होता है, अनुपात होता है, जो भी फिक्स नहीं रहता, कम ज़्यादा करने पर इनकी धातुओं में परिवर्तन हो जाता है, ठीक है। और अणु जो क्रिया कर लेते हैं, जैसे एक एग्जांपल मैंने H two S O four लिखा, एग्जाम्पल में मैं एक और ले लेता हूँ एन ई सी एल, ठीक है, यहाँ सोडियम क्लोराइड, सोडियम का एक अणु और क्लोरीन का एक अणु, एक अनुपात एक, यहाँ अगर इसको बदला तो हमें कुछ और रूप प्राप्त हो सकते हैं, ठीक है। तो जनरली हम ये कह रहे हैं कि जो पदार्थ होता है, उस तरह फटाफट से देख लेते हैं। पदार्थ की सबसे सूक्ष्म इकाई होती है परमाणु, और परमाणु अगर समूह बनाते हैं तो क्या बनाते हैं, क्रिया करके, अगर क्रिया नहीं करते तो तत्व बनाते हैं, और अगर क्रिया कर लेते हैं तो अणु बनाते हैं। जब अणु और तत्व ये दोनों मिलकर समूह बनाते हैं तो क्या बनता है, अगर ये क्रिया करते हैं यानी तत्व और अणु मिलकर क्रिया करते हैं तो यौगिक बनता है, क्रिया नहीं करते हैं तो मिश्रण बनता है। मिश्रण कभी भी संख्या में प्रदर्शित नहीं होता, ये हमेशा याद रखना है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट अपन ही कह सकते हैं पहचान है। जिन लोगों को विज्ञान से डर लगता है जरा इन चीज़ों को नोट करते जाएंगे तो समझ में आता जाएगा और याद भी हो जाएगा कि हमें किस चीज़ से किसको पहचानना है। यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर आता है, इंपॉर्टेंट है, जैसे हमारे रेलवे के एग्जाम में, हमारे जेल प्रहरी के स्टेट के एग्जाम में, एमपी टेट में, सॉरी एमपी पुलिस के एग्जाम में, जो एमपी स्टेट के एग्जाम में जेल प्रहरी के एग्जाम होता है, उस क्वेश्चन, उस एग्जाम्स में यही सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं रसायन विज्ञान से। यही क्वेश्चंस बनते हैं कि इनमें से कौन सा यौगिक है, मिश्रण है, तत्व है, अणु है, ये पहचान करने के लिए, ये परमाणु है, ठीक है। तो यहाँ हम ये कह सकते हैं कि मिश्रण को कभी भी फॉर्मूले से प्रदर्शित नहीं किया जा सकता और यौगिक हमेशा फॉर्मूले से ही प्रदर्शित, compound हमेशा यौगिक हम जो कहते हैं <coughs> इसमें हम क्या करते हैं, परमाणुओं की संख्या को प्रदर्शित, अणुओं की संख्या को प्रदर्शित करते हैं, इन संख्या में लिखा जाता है। सीधी सी बात ये है, जैसे अणु है, अणु में भी संख्या प्रदर्शित होती है, तत्व में संख्या प्रदर्शित नहीं होती। तो तत्व का ही बड़ा रूप मान लें हम मिश्रण होता है, और अणुओं का ही बड़ा रूप हमारा क्या होता है, यौगिक होता है। ये हम यहाँ से पहचान सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं आज का हमारा, ये हमारा पिछला था, इस आज से हम जो, आज हम जो पढ़ना चाहेंगे, हम जो पढ़ेंगे वो हम पढ़ेंगे मिश्रण के बारे में। मिश्रण की पहचान क्या होती है, मिश्रण कितने प्रकार के होते हैं, हम किस तरीके से पहचान सकते हैं, कोई एग्जाम्पल हमें दिया है कि मिश्रण है कि यौगिक है, उसके बारे में जानते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं मिश्रण, जैसे बात की हमने कि मिश्रण की पहचान क्या है, फिर हम मिश्रण और यौगिक में डिफरेंस समझ के फिर पहचान करते हैं, ठीक है। देखते हैं, जैसे हम देखते हैं तो मैंने बताया कि हम इन लोगों में डिफरेंस करके, यानी कि अपने मिश्रण में mixture और compound यानी यौगिक, compound, इनमें डिफरेंस करके समझते हैं कि मिश्रण को हम कैसे पहचान लेते हैं और यौगिक को कैसे पहचानते हैं। जैसे सबसे पहले हमने बताया कि मिश्रण कभी भी संख्या में प्रदर्शित नहीं होते। <coughs> दूसरा हम बात करें कि इनमें जो कंपोनेंट होते हैं यानी घटक जो होते हैं, वो घटक एक अनुपात में होते हैं और वो अनुपात प्रतिशत में होता है, ठीक है। जैसे एग्जांपल मैंने बताया था, ठीक है ना। दूसरा मैंने बताया था कि भाई ये निश्चित नहीं होता, ये अनुपात जो है वो क्या नहीं होता, निश्चित नहीं होता। लेकिन हमारे जो यौगिक बनते हैं, जिन्हें हम यौगिक कहते हैं, उनमें जैसे कि एग्जांपल ले लें यौगिक में, फॉर एग्जांपल हमने जनरल जो यूज़ करते हैं पानी का ले लिया, जल का ले लिया, ठीक है। तो पानी का एच टू ओ, यहाँ हाइड्रोजन कितने अनुपात में है, दो में, ऑक्सीजन कितने अनुपात में, एक में, यानी दो अनुपात एक। अगर हमने इसको चेंज किया, अभी ये पानी कहलाता है, अगर हमने इस रेशियो को चेंज किया, यानी कि भाई ये फिक्स होता है, अगर किसी भी compound की बात करो, यौगिक की बात करो, तो उसमें पाए जाने वाले जो element होते हैं, उन एलिमेंट्स में या जो अपन ये कह सकते हैं मॉलिक्यूल होते हैं, उन मॉलिक्यूल्स के अंदर क्या होता है, एक निश्चित अनुपात होता है। उन अनुपातों को चेंज करने पर उसका रूप परिवर्तित हो जाता है। जैसे मैंने ले लिया एच टू ओ टू, अब मैंने ऑक्सीजन कितने अणु ले लिए, दो अणु ले लिए, तो दो अनुपात दो। अब लेकिन यहाँ इसका नाम क्या हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा हाइड्रो, हाइड्रोजन परऑक्साइड, ठीक है, ये नाम हो गया। तो प्रकृति चेंज हो गई इसकी, नेचर बदल गया इसका, जैसे ही हमने इसका अनुपात बदला इसका नेचर बदल गया, तो ये एक नया यौगिक बन गया, है ना। तो जो पुराना यौगिक है उसमें अगर परिवर्तन करोगे तो एक नया यौगिक बन जाएगा। लेकिन हम ये कह रहे हैं कि यौगिक में अनुपात निश्चित होता है, इसे संख्या में प्रदर्शित किया जाता है। तो जिसे संख्या में प्रदर्शित किया जाता है वो क्या कहलाता है, यौगिक, और जिसे नहीं किया जा सकता वो क्या कहलाता है, मिश्रण। हमें इन चीज़ों पे बेहद ध्यान देना है जिससे हमें धीमे धीमे आगे आने वाले समय में समझ में आए, क्योंकि हम विलयन के बारे में पढ़ेंगे, सॉल्यूशन के बारे में पढ़ेंगे, ये सब पढ़ेंगे, तो इन चीज़ों को पहचान करनी है हमें सबसे पहले, ठीक है। अब हम बात करते हैं फिर से वहीं लौट के आते हैं कि हमने क्या पढ़ा। अब हम पढ़ने वाले हैं मिश्रण के बारे में, प्रॉपरली सिर्फ मिश्रण की बात करेंगे। ये डिफरेंस था पहचानने के लिए कि किस प्रकार से हम यौगिक और मिश्रण में अंतर पहचान सकते हैं। तो मिश्रण की पहचान हम क्या कह सकते हैं, हम ये कह सकते हैं कि ऐसे समूह यानी अणु का, इन तत्वों का ऐसा समूह, हम ये कह सकते हैं तत्व का ऐसा समूह जो क्या नहीं करता, क्रिया नहीं करता, नहीं करता, वो क्या कहलाता है, मिश्रण कहलाता है। समझ में आया? <coughs> जैसे एग्जाम्पल में ले लेते, फॉर एग्जाम्पल हमने ले ली वायु, ठीक है, एयर ले ली, ठीक है। अब एयर ले ली हमने, जैसे एयर में हमें पता है किस किस का, आ, भाई कौन कौन से घटक होते हैं, नाइट्रोजन होता है, हाइड्रोजन होता है, ऑक्सीजन होता है, ठीक है, ये सारे, आ, होते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड होता है, ठीक है, ये सारी चीज़ें होती हैं, ऑर्गन होता है, ठीक है, जैसे हम ऑर्गन की बात करें, ऑर्गन होता है। अब अगर मान लो कि ये element आपस में क्रिया करते, ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड क्रिया कर लेता, तो सी ओ एक अणु एक अलग मिल के क्या बनाएंगे, O three, carbon monoxide, C, अपन इसको स्वीट सुसाइड गैस के नाम से भी जानते हैं, ओजोन लेयर, विषैली गैस, तो ऐसे कंपोनेंट बन जाते। तो अगर ये आपस में क्रिया करते, मैंने क्या बोला कि मिश्रण है क्या, मिश्रण वह रूप है जो तत्व जिसके अंदर पाए जाते हैं लेकिन आपस में क्रिया नहीं करते, तो तत्वों का ग्रुप, तत्वों का समूह, तत्वों, तत्वों व अणुओं का समूह जो आपस में क्रिया नहीं करता वो क्या कहलाता है, मिश्रण कहलाता है। क्योंकि अगर ऐसा होता कि आपस में क्रिया कर लेते, जैसे वायु एक मिश्रण का उदाहरण है, ध्यान से सुनना। अब उसके अंदर हम लोग जानते हैं कि सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है, नाइट्रोजन पाया जाता है, फिर क्या पाया जाता है, ऑक्सीजन पाया जाता है। अगर ये आपस में क्रिया करें तो ये अलग एक तत्व बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये हमने ले लिया कि ये नाइट्रस ऑक्साइड बना दिया है ना, आ, ये नाइट्रस ऑक्साइड बना दिया और अलग-अलग एलिमेंट्स मिल गए, लेकिन ये आपस में क्रिया नहीं करते। तो क्रिया करके कुछ ये हम ये कह सकते हैं हार्मफुल सब्सटेंस बनाते, या फिर कुछ ज़रूरी नहीं कि सभी हमारे लिए क्या होते, विषैले होते या, आ, घातक होते, कुछ एक ऐसे जो हमारे लिए ज़रूरी भी होते वो बनाते, लेकिन फिर भी हम जानते हैं कि मिश्रण के अंदर पाए जाने वाले घटक आपस में क्रिया नहीं करते, ठीक है। तो वायु क्या हो गया हमारा, मिश्रण का एग्जाम्पल हो गया। फिर हम ले लेते हैं बारूद, एक्सप्लोजिव, ठीक है, ये काय का उदाहरण है, ये भी हमारा क्या है, मिश्रण का एग्जाम्पल है। हम मिश्रण के बारे में समझ रहे हैं। मिश्र धातु, मिश्र मेटल बोलते हैं इनको, मिश्र धातु, मिश्र मेटल कही जाती हैं, ठीक है। तो ये आपस में क्या नहीं करती, क्रिया नहीं करती, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल में ले लिया मैंने पीतल, मिश्र धातु है, काय का है भाई, तो पीतल भाई तांबा प्लस जस्ते का क्या है, रूप है। लेकिन हम ये कह सकते हैं कि ये आपस में क्रिया नहीं करती, कोई थर्ड कंपोनेंट नहीं बनाते, अणु आपस में जुड़ जाते हैं, इसे एक नया रूप बोल देते हैं, ठीक है। इसके बाद सॉल्यूशन, जितने भी विलयन हैं सभी के सभी क्या कहलाते हैं, मिश्रण कहलाते हैं। क्यों? क्योंकि ये एक नया सब्सटेंस नहीं बनाते। याद रखना, सभी घोल जितने भी घोल हैं वो सब के सब क्या कहलाते हैं, आपके मिश्रण कहलाते हैं। विलयन यानी सॉल्यूशन जिन्हें बोलते हैं। तो सभी के सभी घोल या विलयन क्या कहलाते हैं, मिश्रण कहलाते हैं। इसके बाद हम बात करें मिट्टी, सॉइल, ठीक है। तो मिट्टी भी क्या है हमारा, तो मिट्टी भी हम, क्योंकि मिट्टी में क्या होता है, विभिन्न प्रकार के कण होते हैं जो आपस में क्रिया नहीं करते। एक हम ये कह सकते हैं कि अलग-अलग रूप में डले रहते हैं, जुड़ जाते हैं एक दूसरे से, लेकिन क्रिया नहीं करते। तो ये क्या कहलाते हैं, मिश्रण कहलाते हैं। तो ये सब क्या हो गए, मिश्रण हो गए। जरा फटाफट फिर से समझ लेते हैं मिश्रण क्या है। तत्व का वह समूह, तत्व का ऐसा समूह जो क्या नहीं करता है भाई, क्रिया नहीं करता। जैसे हमने पढ़ा कि सबसे छोटा पढ़ा परमाणु, ठीक। अब परमाणु में क्या था, परमाणु में परमाणु में परमाणु अगर क्रिया करता है तो क्या बनाता है भाई, अणु बनाता है, और क्रिया नहीं करा बना करता तो क्या कहलाता है, तत्व कहलाता है, कहलाता। अब तत्व अगर क्रिया करते हैं, समूह बनाते हैं, तत्व अगर समूह बनाते हैं और तत्व या अणु दोनों मिलकर अगर समूह बनाते हैं और समूह में अगर क्रिया नहीं होती तो क्या बनता है, मिश्रण। तो मिश्रण की यही पहचान है कि इसमें पाए जाने वाले एलिमेंट्स या मॉलिक्यूल आपस में क्या नहीं करते, क्रिया नहीं करते। ये याद रखना, ये मिश्रण की महत्वपूर्ण पहचान है और उसके एग्जाम्पल हैं, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, नोट डाउन कर सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट अगला। जैसे हम लोगों ने पहचान समझ ली कि मिश्रण की ये पहचान है। अब हम बात करते हैं मिश्रण होते कितने प्रकार के हैं, ठीक है। तो मिश्रण होते हैं आपके दो प्रकार के, ठीक। दो प्रकार के कौन-कौन से होते हैं तो फटाफट से देखते हैं। तो मिश्रण दो प्रकार के होते हैं आपका। पहला होता है आपका, एक अपन बात करें समांगी मिश्रण, होमोजीनियस मिक्सचर्स जिसे बोलते हैं, ठीक है। इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स जिन्हें वही प्रॉब्लम आ रही होगी वो यहाँ समझ सकते हैं, होमोजीनियस mixture, ठीक है। और विषमांगी मिश्रण इसे कहते हैं हेटेरोजीनियस मिक्सचर्स, ठीक है। तो ये होमोजीनियस mixture है और ये हेटेरोजीनियस, समांगी और विषमांगी। पहचान क्या है इनके बारे में, तो सबसे पहले हम समांगी मिश्रण की पहचान समझते हैं। तो सबसे पहला जब जिसके जो कण हैं, जो आपने घोल बनाया है या मिश्रण जो बनाया है, उस मिश्रण जिसके कण समान रूप में हो, में हो मतलब एक दूसरे से घुले हुए हों, और अपन ये कह सकते हैं कि पूरा भाग कहीं से भी, जैसे हमने मान लो कि शक्कर और पानी का घोल बना लिया, शरबत बना लिया, अब शरबत को अच्छी तरीके से मिला लिया, उसके बाद शरबत से हमने एक चम्मच शरबत निकाला, उसे पिया, तो उसमें जो स्वाद होगा वो पूरे घोल का होगा, अगर वो अच्छी तरीके से मिक्स है, ठीक है, mixture प्रॉपरली मिक्स कर लिए, कहीं भी कम ज़्यादा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि भाई वो सही तरीके से घुला हुआ है, हर कण समान रूप से पूरे घोल में सभी जगह समान वितरित है, ठीक है। तो इसलिए भाई वो क्या कहलाएगा, समांगी मिश्रण कहलाएगा। यानी हम ये कह सकते हैं कि उसके भाग में उसके कण समान रूप में हों, या हमें कह सकते हैं जो भी घटक हैं, घटक जो भी element उसके, अ, पास हों, घटकों का वितरण, घटकों का वितरण समान रूप में हो, या हम ये कह सकते हैं distribution of, uh, component, uh, distribution of component is equally all solutions, ठीक है, ये कह सकते हैं, ठीक, घटकों का वितरण समान रूप में हो, या हम लिख सकते हैं distribution of component, distribution of component equally, ठीक है। एग्जाम्पल में ले सकते हैं, जैसे एग्जाम्पल मैंने बता ही दिया आपको, पानी और नमक का घोल, ठीक है, ये घोल ले लिया, या शक्कर और पानी का घोल, ठीक है, हमने ये ले लिया। या <coughs> इसके बाद एक और एग्जाम्पल ले सकते हैं हम लोग, पीतल, है ना, प्लस पीतल में क्या है भाई, तांबा प्लस जस्ते का, या फिक्स रेशियो रहता है, बताया ना, साठ प्लस चालीस, लेकिन कण समान रूप से वितरित है। कहीं से भी एक अमाउंट निकाला जाएगा तो पीतल और जस्ते का रूप इक्वली वहाँ से हमें प्राप्त होगा, ठीक है। अब जैसे और भी एग्जाम्पल ले सकते हैं इनमें, मतलब पहचान सकते हैं जो हमने इससे पहले समझे थे कि मिश्रण में क्या-क्या आता है, उनमें से हमें पहचानना है कि कौन-कौन से समांगी मिश्रण है, कौन-कौन से विषमांगी मिश्रण है। अभी विषमांगी मिश्रणों के बारे में हम आ, समझेंगे, पहले हम पहचान लेते हैं। चलो पहले एक फटाफट से इधर देख लेते हैं विषमांगी मिश्रण की पहचान, फिर समांगी मिश्रण का आइडेंटिफाई करेंगे। आपसे पूछूँगा मैं कौन-कौन से मिश्रण समांगी के अंतर्गत आते हैं। पहचान समझ में आ गई। घटक जो होते हैं, कण जो होते हैं, वो समान रूप से वितरित होते हैं, इक्वली मिले हुए होंगे। पहली चीज़ तो वो मिश्रण है, क्रिया तो कर ही नहीं रहे होंगे। घुले हुए होंगे तो इक्वली पार्ट में घुले हुए होंगे, उनका आकार, वॉल्यूम और उनकी मात्रा सभी जगह क्या होगी, समान। वो क्या कहलाता है, समांगी मिश्रण कहलाता है, ठीक है। विषमांगी मिश्रण यानी हमें कह सकते हैं जिसके कण कैसे होंगे, असमान होंगे, ठीक है, जिनकी पहचान हम कर सकते हैं, अलग-अलग पहचाना जा सकता है, आइडेंटिफाई कर सकते हैं। सामने से देखने पर, घोल को देखने पर उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल में ले लिया मैंने, उदाहरण में ले लिया पानी प्लस मिट्टी, ठीक है। अब मिट्टी भारी होती है, नीचे बैठ जाएगी पानी, अगर हम उसको ऊपर से निकालें तो क्या हो जाएगा, वो एक अलग हो जाएगा। जैसे एक एग्जांपल ले लो, फिर से मैं यहाँ से समझा दे रहा हूँ, समांगी समांगी क्लियर नहीं हो रहा हो, जैसे नमक और पानी का घोल ले लिया, ठीक है, तो नमक और पानी का घोल ले लिया, तो अगर आप कहीं से भी यहाँ से कोई भी इतना वॉल्यूम निकालते हो तो इसमें ये पता लगेगा कि नमक के कितने घोल हैं, अणु हैं, पानी कितने इक्वली आएँगे। लेकिन अगर यही पानी मिट्टी का हो, जैसे मैंने ये ले लिया, ठीक है, और मिट्टी के कण नीचे बैठ गए ये पानी का, तो जो अगर हमने ऊपर से ले, ले लिया तो पानी ज़्यादा आएगा, नीचे से ज़्यादा ले लिया तो मिट्टी ज़्यादा आएगी, तो वो कहलाएगा क्या, विषमांगी मिश्रण कहलाएगा, ठीक है।
इसके बाद में हम बात करते हैं अगला अपना, अब इनको ये पहचान में आया विषमांगी मिश्रण यानी हेट्रोजीनियस क्या होता है, जिसके कण असमान होते हैं, दूर से देखे जा सकते हैं, जैसे रेत और पानी का मिश्रण, तो रेत अलग पहचाना जा सकता है पानी से, ठीक है। या हम उसको अगर उसको घोल बना दें और उसमें से निकालें, एक, एक गिलास पानी निकालें तो हो सकता है ऊपर से लिया तो पानी ज़्यादा आ जाए, नीचे से लिया तो रेत यानी सैंड जैसे कहते हैं वो ज़्यादा आ जाए, तो इसलिए वो क्या कहलाता है, विषमांगी मिश्रण कहलाता है, ठीक है। अब हम पहचानते हैं कि कौन सा हमारा समांगी मिश्रण के एग्जाम्पल्स के बारे में समझते हैं। मिश्रणों में सबसे पहले कि कौन कौन से समांगी मिश्रण, मैं आपसे ही पूछ रहा हूँ। सबसे पहले आप हमें ये बताएँ कि वायु एयर किस प्रकार का मिश्रण है, ठीक है। एक जब भी आप वीडियो देखें तो कमेंट में ज़रूर लिखें इसको, है ना, जो मैंने क्वेश्चंस पूछे और आपको आज क्वेश्चन भी समझाऊंगा इसमें, ठीक है। और अब कुछ एक वीडियो ऐसे मिलेंगे जो प्रैक्टिस शीट के होंगे और एवरी सब्जेक्ट के अलग अलग विषयों के प्रैक्टिस शीट टाइप में वीडियो बनाऊंगा, जिसमें प्रैक्टिस शीट्स के अपन सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो प्रैक्टिस सेट पेपर भी अब आपको वीडियो में मिलेंगे और प्रैक्टिस सेट पे अपन डिस्कस करेंगे, क्वेश्चंस होंगे हर एक, जैसे लगभग बीस तीस क्वेश्चन से इस प्रकार से वीडियो बनाना स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है, वो आपको मिलेंगे। तो समांगी मिश्रण, सबसे पहले अपन समांगी मिश्रण के बारे में एग्जाम्पल्स इसके समझते हैं। तो जैसे मैंने आपसे पूछा वायु, तो कई लोग आंसर दे सकते हैं कमेंट में अपने, ठीक है। वायु तो एयर, एयर हमारा कैसा मिश्रण है, समांगी यानी कि होमोजीनियस। क्यों? क्या आप कभी भी वायुमंडल में, एटमॉस्फेयर में देखकर व चलती हुई वायु में देखकर ये पहचान सकते हैं कि भाई ये ऑक्सीजन है या ये नाइट्रोजन है या ये कार्बन डाइऑक्साइड, ऐसे गैसों को पहचाना जा सकता है? तो भाई जहाँ हम पहचान नहीं सकते, आइडेंटिफाई नहीं कर सकते, मैंने अभी बताया जस्ट वो क्या है, समांगी मिश्रण है, है ना। तो इसलिए एयर हमारी क्या है, समांगी मिश्रण है। अब कई लोग यहाँ से एक चीज़ क्वेश्चन और बनता है कि मिट्टी के कण तो दिख जाते हैं <coughs> याद रखना मिट्टी के कण कभी भी कायम ही नहीं आते, मिट्टी के कण कभी भी हमारे वायु में नहीं आते। जब वायु चलती है तो मिट्टी के डस्ट को, डस्ट के एटम्स को लेकर चलती है, लेकिन उसमें नहीं होते। वायुमंडल में वायु के संगठन में आपने सुना होगा क्या क्या होता है, नाइट्रोजन होता है, क्या होता है, नाइट्रोजन होता है, आपने देखा होगा कितना परसेंट होता है, तो नाइट्रोजन होता है हमारा 78%, ठीक है। फिर ऑक्सीजन होता है, ठीक है, ये हम बता रहे हैं कंपोनेंट ऑफ एयर, ठीक है, यानी कि वायु के घटक, वायु के ये क्या है, घटक हैं, कंपोनेंट है, ठीक है। ये कितना पाया जाता है, 21%। एंड अनदर गैस जो होती हैं, अदर गैसेस जो होती हैं, अदर गैस जो होती हैं वो यानी अन्य गैसें कितने परसेंट होती हैं, 1%। इस प्रकार से 100% क्या बन जाती है भाई, एयर बनती है। तो एयर में ये घटक जो हैं इनको पहचाना नहीं आ सकता। पूरे वायुमंडल में पूरा एटमॉस्फेयर जो हमारा ब्रह्मांड है कहीं से भी ले लो, एक, एक आप एक वॉल्यूम में ले लो, मान लो हमने 1 लीटर एयर ले ली या एक हाँ एक वॉल्यूम में ले लिया उसको, उसमें जो घटक होंगे, जो element होंगे, उनका डिस्ट्रीब्यूशन जो होगा नाइट्रोजन का, ऑक्सीजन का, पूरा ब्रह्मांड में कहीं से भी लेने पर इक्वली ही होगा, ठीक है। तो ये हो गया एयर हमारा कैसा है, समांगी मिश्रण है। दूसरा एग्जाम्पल हम ले सकते हैं, दूसरा हमारा एग्जाम्पल है जैसे सीमेंट।
ठीक है। अब सीमेंट में जो जिप्सम वगैरह जो मिलाया जाता है उसका डिस्ट्रीब्यूशन इक्वल ही होता है, पूरे सीमेंट में कहीं भी ले लिया जाए। अब कई लोगों का एग्जाम्पल बनता है कि भाई आयरन सर मिला देते हैं इसमें, तो, तो आयरन हम मिलाते हैं कब, जब उसको हमें सॉलिड बनाना हो, कहने का मतलब है उसे मजबूती देनी हो, वो भी आयरन फॉर्म में नहीं मिलाया जाता है। हेमेटाइट एक, इसका क्या है, अयस्क जिसे हम कहते हैं, हेमेटाइट मिलाया जाता है, आयरन का अयस्क जो है हेमेटाइट वो मिलाया जाता है, ओरिजिन जो होता है वो मिलाया जाता है सीमेंट में, है ना। उसे कई लोग एल्यूमिना मिला देते हैं कि कम मजबूत रहे, ज़्यादा मजबूत करने के लिए आयरन, तो वो उसका घटक नहीं है, वो कंपोनेंट नहीं है जो उसे बनाने के लिए यूज़ होता है, वो उसको मजबूती प्रदान करने के लिए और ना मजबूत रखने के लिए मिलाने वाले कंपोनेंट होता है, ठीक है। इस सीमेंट का जो, अ, अपन ये कह सकते हैं, अ, जो सीमेंट जिन तत्वों से मिलकर बनता है वो <clears throat> नहीं दिखाई देते। आप सीमेंट को उठा के देखो, पहचान सकते हो कि भाई ये चूना है या जिप्सम है, नहीं पहचाना जा सकता, इसलिए हमारा कैसा है, समांगी मिश्रण है। इसके बाद हम बात करते हैं नमक पानी का घोल, जो जस्ट अभी मैंने बात की थी। तो नमक प्लस पानी बता सकते हैं आप, पहचान सकते हैं, नहीं पहचान सकते। शक्कर पानी का घोल, ठीक है, शक्कर पानी का घोल हो गया, ठीक है। और, और बताएं, हाँ एक हो गया अपना एल्कोहल और पानी का घोल, एल्कोहल और पानी हो गया। <coughs> दूसरा आपका मैंने बताया मिश्र मेटल जो हो गई, मिश्र धातु हो गई, ठीक है, वो नहीं पहचानी जा सकती। तीसरा आपके विलयन जो भी हैं, घोल जो भी हैं, <clears throat> मिश्रण तो होते ही हैं, साथ में मिश्रण में कौन से मिश्रण होते हैं, समांगी मिश्रण। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो रिव-, अ, आया था पिछले एग्जाम में, रेल-, रेलवे के एग्जाम में, कि वायु और अमोनिया का मिश्रण क्या होता है। तो वायु में अमोनिया को भी नहीं पहचाना जा सकता, तो नहीं पहचाना जा सकता तो कैसा मिश्रण होगा, ये हमारा समांगी मिश्रण होगा। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहाँ से हम पहचान सकते हैं मिक्सचर्स के बारे में कि भाई ये सारे कंपोनेंट जो होते हैं वो हमारे क्या होते हैं, मिश्रण होते हैं, और मिश्रण में भी ये सभी के सभी हमारे कैसा मिश्रण होते हैं, समांगी मिश्रण होते हैं। अब इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, देखते हैं फटाफट। अब देखते हैं हम लोग विषमांगी मिश्रण के बारे में। ये हमारा हो गया समांगी मिश्रण। अब हमने दूसरा अपने क्या पढ़ा, विषमांगी मिश्रण, ठीक है, विषमांगी मिश्रण, ठीक है। अब विषमांगी मिश्रण यानी कि हेट्रोजीनियस, अभी बताएं हेट्रोजीनियस, अ, mixture, हेट्रोजीनियस mixture, ठीक है। अब इसमें क्या है भाई, जिन्हें आइडेंटिफाई किया जा सकता है, जैसे हमने रेत प्लस पानी अभी आपको बताया था, यानी सैंड, या यहाँ लिख के आ सकता है बालू प्लस पानी, रेत को ही बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ हम पहचान सकते हैं, ठीक है। या हमने ले लिया नमक प्लस आयरन पाउडर यानी लोहा चूर्ण, ठीक है, आयरन पाउडर ले लिया हमने, ठीक है, तो आयरन पाउडर। या फिर इसके बाद हम देख सकते हैं दूसरा अपना पानी प्लस तेल या घी, ठीक है, इनका मिश्रण ले लिया हमने, ठीक है, या फिर हमने ले लिया सल्फ़र प्लस आयरन पाउडर, है ना, लोहा चूर्ण। तो ये सब कैसे हो गए, ये सारे के सारे अपने क्या होते हैं, विषमांगी मिश्रण होते हैं, जहां हम इन्हें आइडेंटिफाई कर सकते हैं, अलग-अलग पहचान कर सकते हैं, ठीक है। अब इनसे रिलेटेड जो हमने समझा, ये हमारा मिश्रण हो गया। अभी समझ में आया, मिश्रण में हमने सबसे पहले क्या पढ़ा, मिश्रण क्या होता है, मिश्रण की पहचान क्या है। मिश्रण दो प्रकार के होते हैं, समांगी और विषमांगी। ये सारे एग्जाम्पल्स थे जो एग्जाम में आने लायक हैं। बाकी टॉपिक बहुत बड़े होते हैं, किसी पे भी डिस्कस करो तो हम लोग पूरे एक दिन दो दिन हर एक टॉपिक पर डिस्कस कर सकते हैं, लेकिन हमें हमारे एग्जाम में इंपॉर्टेंट चीज़ निकालनी है। कम समय में जल्दी तैयारी करने के लिए हमें इन चीज़ों पर ध्यान देना है कि क्वेश्चंस क्या आ सकता है, क्या बनता है, उन पर ध्यान दें। तो हमने मिश्रण पढ़ा, समांगी विषमांगी मिश्रण क्या होता है। इसके बाद हम देखते हैं एग्जाम्पल समझ लिए। अब क्वेश्चंस क्या आते हैं, तो जैसे सबसे पहले हमने क्वेश्चंस इन सभी से परमाणु, अणु, तत्व, यौगिक। देखो हम लोगों ने क्या पढ़ा, जरा फिर से एक बार नज़र मारते हैं। सबसे पहले पढ़ा हमने परमाणु, परमाणु से मिलकर दो चीज़ें बनी अपना क्या क्या, तत्व और यौगिक, सॉरी तत्व और अणु, ठीक है, यानी कि element और मॉलिक्यूल, ठीक है, और एटम। एटम से मिलकर ये दोनों चीज़ें बनी, ठीक है, इन दोनों से मिलकर नेक्स्ट दो चीज़ें बनी, ठीक है, और वो क्या बनी अपनी, एक बना हमारा मिश्रण और एक बना हमारा compound यानी यौगिक, ठीक है। दो तीन लेक्चरों का टॉपिक है ये, ठीक है, इन पर पढ़ते चलेंगे हम आगे और धीमे धीमे इनको एक दूसरे से जोड़कर समझेंगे तो पूरा समझ में आएगा, वरना नहीं समझ में आएगा। मिश्रण यानी mixture, ठीक है, यौगिक यानी compound. अब इसके बाद हम बात करते हैं कि भाई इनमें से क्वेश्चंस क्या बनते हैं। हमने एलिमेंट्स, परमाणु, atom, element, molecule, mixture, component पढ़े, परमाणु, तत्व, अणु, मिश्रण और यौगिक पढ़ा, ठीक है। इनमें से क्वेश्चन क्या बनता है, क्वेश्चन हमने ले लिया, जैसे कि क्वेश्चन हमारा हो गया पदार्थ का सबसे शुद्धतम रूप कौन सा है। अब ये तो हमें पता है कि भाई प्योरेट क्या है अपना, वो एग्जाम्पल पे डिपेंड, अपने ऑप्शन पे भी डिपेंड करते हैं कभी क्वेश्चंस। डायरेक्ट हम बता सकते हैं कि element is a purest form of matters, क्योंकि मैटर्स का से मिलकर बना, परमाणु से मिलकर बना। तत्व तो सबसे शुद्धतम रूप है, क्योंकि भाई परमाणु से मिलकर तत्व बना, परमाणु से पूरा पदार्थ बना है, तो भाई सबसे प्योरेस्ट फॉर्म होता है। लेकिन एग्जाम्पल क्या है, तो जैसे कि एग्जाम्पल में मिल दिया तत्व element, दूसरा हमें दे दिया अणु, ठीक है, तीसरा हमें दे दिया मिश्रण, और चौथा हमें दे दिया यौगिक, ठीक है। अब सबसे पहले हम चीज़ एक बात करते हैं कि अणु और यौगिक तो तब बनते हैं जब वो एक दूसरे से क्रिया कर लेते हैं, तो क्रिया करेंगे तो उनके रूप में परिवर्तन होगा, तो प्योरेस्ट नहीं रहेंगे। लेकिन तत्व और मिश्रण जो बनते हैं वो एक दूसरे से क्रिया नहीं करते, यानी कि हमारा आंसर इन दो ऑप्शंस में बचा, ये दो ऑप्शंस कैंसिल, क्योंकि भाई ये क्रिया करते हैं और प्योरेस्ट फॉर्म क्या होगी, जो क्रिया नहीं करेगी, ठीक है, प्योरेस्ट फॉर्म यही तो होगी जो क्रिया नहीं करेगी, तो तत्व और मिश्रण, ठीक है। तो तत्व और मिश्रण इन दोनों में से अब हम देखते हैं, अब ये बड़ा रूप है, ये छोटा रूप है, और छोटा जो होता है वो प्योरेस्ट होगा, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, पदार्थ का सबसे शुद्धतम रूप है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और क्वेश्चन हमारा ये है, वह संरचना, दूसरा क्वेश्चन है हमारा, ये क्वेश्चन नोट डाउन कर लेना आप लोग। वह संरचना, वह संरचना जिसमें, जिसमें पदार्थ के सभी गुणधर्म मौजूद हैं, सभी गुणधर्म मौजूद हैं, ठीक है। तो अब इन यही ऑप्शन है आपके पास में, फिर वही ऑप्शन है हमारे, तत्व है, अणु है, मिश्रण है और यौगिक है, है ना, element है, एटम है, सॉरी element है और मॉलिक्यूल है, ठीक है, और मिक्सचर्स है, नहीं compound है, ठीक है, चौथा ऑप्शन, ये तीसरा ऑप्शन। इनमें से वह संरचना इसमें पदार्थ के सभी गुण मौजूद हो, यानी कि मैटर्स के जो जितने भी गुण हैं उस पदार्थ के, किसको जान लें इनमें से, मतलब उसकी कौन सी सूक्ष्म इकाई को ले लें और उस पूरे पदार्थ में, जैसे वायुमंडल में एयर थी तो कहीं भी एक, ए, एक अपन क्या कर सकते हैं, एक लीटर ले लिया तो वहाँ से पता चल जाएगा क्या कि पूरे ब्रह्मांड में कौन कौन सी गैसें हैं, गैसों का डिस्ट्रीब्यूशन समझ में आ जाएगा, आप ये कह सकते हैं। लेकिन कहीं ओजोन लेयर, जैसे कि ओजोन लेयर की बात करें तो ओजोन लेयर में छिद्र हो गया, वहाँ तो एक अलग नेचर होगा ना उसका, बस वही चीज़ है। तो ऑन किसका, किसके बारे में हम बात करें तो भाई पदार्थ गुणधर्म, मतलब समझे आपकी क्रिया और बिना क्रिया दोनों चाहिए। क्रिया करने वाले, क्रिया के पश्चात उनमें क्या परिवर्तन होगा वो भी जानना है, और क्रिया के पहले उनमें क्या रूप था वो भी जानना है। अब क्रिया में तो ये दोनों भाग नहीं लेते तो ये तो बचे नहीं, अब बचा अणु और यौगिक, ये क्रिया में भाग लेते, इनमें सभी गुणधर्म मौजूद होंगे क्योंकि भाई सारे element जो भी अपने एटम्स होते हैं वो क्रिया करने के बाद क्या रूप प्रदर्शित करते हैं वो हमें कौन बताता है, अणु बताता है। तो अपन ही कह सकते हैं कि इस पदार्थ के गुणधर्म के बारे में अगर हम जानना है तो हम अणुओं का अध्ययन कर लें तो उस पदार्थ की विशेषता के बारे में हम समझ सकते हैं, ठीक है ना। यानी अणु के, तो अणु के गुणधर्म के बारे में अब मैंने जस्ट आपको बताया था कि अणु समझाया था, तो अणु में मैंने आपको बताया था जो इससे पहले लेक्चर में कि अणु दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो जस्ट देखते हैं, ये दोनों क्वेश्चन है, ये नोट डाउन कर लेना आपको, ठीक है, पॉज करके और देख कर नोट डाउन कर सकते हैं अपनी बुक में, ठीक है। क्वेश्चन थे मोस्ट इंपॉर्टेंट। अब जैसे मैं बात करूँ अणु की, यानी कि मॉलिक्यूल की, तो मॉलिक्यूल मैंने आपको बताए थे दो प्रकार के होते हैं। एक होता है आपका समपरमाणविक, जिसमें एक जैसे क्या होते हैं, परमाणु होते हैं, और एक होता है विषम परमाणविक, परमाणविक जिसमें अलग-अलग परमाणु होते हैं, एक जैसे परमाणु होते हैं, वो क्या कहलाते हैं आपके होमो एट, हाँ होमो एटॉमिक कहते हैं जिनको हम, ठीक है, और एक को बोलते हैं हेट्रो एटॉमिक, हेट्रो एटॉमिक विषम परमाणविक, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर हमने ले लिया एच टू ले लिया, ओ टू ले लिया, एन टू ले लिया, हाइड्रोजन के भाई दो element है ना, दो, अ, एटम है, ऑक्सीजन के दो एटम है, नाइट्रोजन के दो, एक जैसे परमाणु। विषम परमाणुक अलग अलग ले लिया, जैसे कि ले लिया मैंने एच टू ओ, यहाँ हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन, हाइड्रोजन के दो, ऑक्सीजन का एक है, तो विषम परमाणु। तो यहाँ इन्हें एक नाम से भी प्रदर्शित किया जा सकता है, यौगिक। तो सिंपल सी चीज़ है कि जो संख्या से प्र-, संख्या से कभी भी मिश्रण को प्रदर्शित नहीं किया जा सकता, याद रखना। मैंने बताया संख्या से हमेशा किसको प्रदर्शित किया जाता है, यौगिक को प्रदर्शित किया जाता है। तो ये इसे अपन क्या कह देंगे, यौगिक कह देंगे, compound कह देंगे, यानी कि अणु का विषम परमाणविक रूप हमेशा क्या कहा जा सकता है, यौगिक कहा जा सकता है। आप सिंपल सी चीज़ ये कह सकते हो कि प्रत्येक अणु विषम पर, विषम परमाणु, अपन ये कह सकते हैं अणुओं का वो संगठन जो विषम परमाणविक है, हेट्रो एटॉमिक है, वो यौगिक कहला सकता है। लेकिन आप कहो कि प्रत्येक यौगिक अणु कहलाए, ये अपन नहीं कह सकते। यानी हम ये कह सकते हैं कि एवरी, अ, जो भी अपने, अ, एवरी, अ, compound is या every molecule is not necessary of, uh, compound, but every compound is necessary of molecules, ठीक है, ये हम ये कह सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा किसके बारे में, मिश्रण और उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस के बारे में, ठीक है। मैं, अ, कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोगों को जो छोटी से छोटी बारीक से बारीक चीज़ें हैं वो समझ में आए, और लगातार उन चीज़ों में प्रयास कर रहा हूँ कि सही तरीके से आप तक पहुँचें, समझ में आए। अगर कोई भी चीज़ नहीं समझ में आई हो तो आप कमेंट में लिखकर भेज सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा और उसे अच्छे तरीके से समझा सकूँ, ठीक है। क्योंकि कहीं ना कहीं हर एक लेक्चर में कुछ ना कुछ परिवर्तन करके उसे समझाया जा सकता है। वही मेरा प्रयास है कि आपको छोटी से लेकर बड़ी से बड़ी चीज़ समझाई जा सके, इसलिए आप इन चीज़ों को पढ़ने के लिए लगातार जुड़े रहें, ठीक है। और बाकी का जो भी प्रॉब्लम हो वो कमेंट में लिखें, ठीक। आपको इन चीज़ों के पीडीएफ भी हमारे एक एप्लीकेशंस जो, अ, रेडी है उसमें आपको मिला करेंगे, पीडीएफ वहाँ देख सकेंगे आप, डाउनलोड कर सकेंगे और उसी के थ्रू आप वीडियो भी देख सकेंगे, ठीक है। फिर कोशिश है, बट अभी आप इस चैनल से जुड़कर लगातार क्लासेस देखते रहें और लाइव क्लासेस के लिए सब्सक्राइब बढ़ाने ज़रूरी हैं, इसलिए आप इस लिंक को अनदर दोस्तों के साथ भी फॉरवर्ड करें जो पढ़ रहे हो, कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।